हैं।
आने वाले पांच साल भारत के इंफ्रास्ट्रक्चर को एक नई ऊंचाई देने वाले होंगे। आने वाले पांच साल भारतीय रेल के कायाकल्प के होंगे। आने वाले पांच साल बुलेट ट्रेन से लेकर वंदे भारत ट्रेन के विस्तार के होंगे। आने वाले पांच साल वाटरवे के अभूतपूर्व इस्तेमाल के होंगे। आने वाले पांच साल में आप भारत के डिफेंस एक्सपोर्ट को नया रिकॉर्ड बनाते देंगे। आने वाले पांच साल में आप भारत के स्पेस सेक्टर की एक नई उड़ान देखेंगे, गगनयान की सफलता देखेंगे। आने वाले पांच साल में आप देश के युवाओं के लिए नए सेक्टर्स का उदय देखेंगे।
पीछे तीस मुल्क रह गए हैं, या वो अफ्रीका के होंगे या कोई लैटिन अमेरिका के होंगे, इस तरह की उनकी कंडीशन होगी। सो पीछे तो कोई हमसे मुल्क ना रह गया, या अफगानिस्तान पीछे है या कुछ अरब ममालिक के पीछे हैं। अब ये जो ह्यूमन डेवलपमेंट क्राइसिस है जिसमें लिटरेसी के मसले हैं, एजुकेशन है, हेल्थ है, पॉवर्टी है, ह्यूमन वेलफेयर है, अगर ये अगर आम अवाम जिसे आप नॉन ट्रेडिशनल सिक्योरिटी कहते हैं, अगर आपका वो इंडिकेटर ही ख़राब है तो then हमने क्या तरह।
कि इंडिया जो है किस हद तक इसमें मुलव्विस हो सकता है, क्योंकि उसके लिए बहुत आसान है पाकिस्तान को डिस्टर्ब करना, थोड़ा सा माली और, और अस्करी वसाइल देकर। इसके सबूत मिलते हैं कुछ?
जी देखिए, नेटो फोर्सेस की प्रेजेंस के दौरान तो दो डेकेड्स, जो दो दहाइयां थी, उसमें भारत का बहुत ज्यादा अमल दखल रहा, उनकी इंटेलिजेंस इंस्टीट्यूशंस के साथ उनकी ट्रेनिंग में वो शामिल रहे और इसके अलावा बॉर्डर एरियाज में जो उनकी इंटेलिजेंस ऑफिशियल्स की प्रेजेंस थी, कॉन्सुलेट्स तो उनके चार ही हैं जिस तरह के हमारे कॉन्सुलेट हैं, लेकिन उनके जो दो कॉन्सुलेट हमारे बॉर्डर एरियाज में हैं, जलालाबाद हो या कंधार हो, उनकी कोई अपेरेंटली जस्टिफिकेशन उस तरह नहीं नजर आती क्योंकि।
नमस्कार, Bhartiya Power में आपका स्वागत है। दोस्तों, आप वीडियो के अंदर देखेंगे कि जो प्राइम मिनिस्टर मोदी हैं वो पाँच साल का जो उनका आने वाला जो फ्यूचर है पाँच साल, उसमें वो क्या क्या काम करेंगे, किस तरीके से भारत डेवलपमेंट करेगा, इस सब के बारे में बात कर रहे हैं। और इन्हीं चीज़ों को लेकर जो पाकिस्तानी मीडिया वो डिस्कस कर रही है कि भारत किस तरीके से डेवलप कर रहा है और हम कहाँ जा रहे हैं। आप देखेंगे वीडियो के अंदर कि कमर चीमा डिस्कस कर रहा है कि जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है उसमें जो भारत है वो लगातार इंप्रूव कर रहा है, लेकिन जो पाकिस्तान है वो एक सौ चौंसठ नंबर पे चला गया है और उसके नीचे जो अफ्रीकन कंट्री है या मिडिल ईस्ट की जो कंट्री है वही है, बाकी कोई भी कंट्री जो है वो आसपास नहीं है। तो ये सारी चीज़ें हैं वो डिस्कस कर रहे हैं। दोस्तों, आप एक और चीज़ देखेंगे कि भारत के अंदर जो स्टार्टअप कल्चर डेवलप हो रहा है, आप जानते हैं कि इस समय भारत के अंदर जो सैकड़ों यूनिकॉर्न है और हजारों जो है स्टार्टअप्स है छोटे छोटे, और इसका जो कल्चर है ये आने वाले टाइम में भारत के फ्यूचर के लिए, भारत के डेवलपमेंट के लिए और जो भारत का सपना है कि एक लार्ज लार्ज इकोनॉमी, बड़ी इकोनॉमी बनने का, वो उसको पूरा करने में बहुत हेल्प करेंगे। आप देखिएगा आने वाले टाइम में कि कितना जॉब क्रिएशन करते हैं, सब कुछ होगा। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो पूरी वीडियो जरूर देखिएगा। धन्यवाद।
पीएम मोदी, जी हाँ, पीएम मोदी के चांसेस काफी ज्यादा है कि वो एक बार फिर प्राइम मिनिस्टर ऑफ भारत बन के आएंगे और के काफी स्ट्रांगली जो है बीजेपी आगे बढ़ रही है, लेकिन जाहिर है पाकिस्तान की तरह पहले से रिजल्ट्स नहीं आ जाते भारत में, तो इसलिए इंतजार तो करना ही पड़ेगा और उसके बाद ही पता लगेगा। लेकिन खैर एक वीडियो क्लिप मैं आपको दिखाती हूँ जो कि पीएम मोदी का है और उसमें वो बता रहे हैं कि नेक्स्ट फाइव ईयर्स में भारत में क्या होगा। लेकिन ये जरूर है कि हम भी चाहेंगे कि उनसे यही कुछ चीजें सीखें और काश हमारे पॉलिटिशियंस भी ऐसी तरह की कुछ चीजें प्लान करें पाकिस्तान के लिए जिससे पाकिस्तान की तरक्की हो, पाकिस्तान खुशहाल हो और खासतौर पे एजुकेशन फील्ड में। एक मिनट हम आपको दिखाते हैं वो क्लिप और फिर बात करते हैं।
आने वाले पांच साल भारत के इंफ्रास्ट्रक्चर को एक नई ऊंचाई देने वाले होंगे। आने वाले पांच साल भारतीय रेल के कायाकल्प के होंगे। आने वाले पांच साल बुलेट ट्रेन से लेकर वंदे भारत ट्रेन के विस्तार के होंगे। आने वाले पांच साल वाटरवे के अभूतपूर्व इस्तेमाल के होंगे। आने वाले पांच साल में आप भारत के डिफेंस एक्सपोर्ट को नया रिकॉर्ड बनाते देखेंगे। आने वाले पांच साल में आप भारत के स्पेस सेक्टर की एक नई उड़ान देखेंगे, गगनयान की सफलता देखेंगे। आने वाले पांच साल में आप देश के युवाओं के लिए नए सेक्टर्स का उदय देखेंगे। आने वाले पांच साल में आप भारत की सोलर पावर को घर घर तक पहुंचता देखेंगे। आने वाले पांच साल में आप भारत में ई वी मैन्युफैक्चरिंग में रिकॉर्ड वृद्धि देखेंगे। आने वाले पांच साल में आप सेमीकंडक्टर मिशन, हाइड्रोजन मिशन को जमीन पर प्रभाव देखेंगे। और आने वाले पांच साल में आप निर्णायक नीतियां बनते, निर्णायक फैसले होते हुए भी देखेंगे।
ये थे पी एम मोदी जो बता रहे थे कि आने वाले पांच साल में भारत क्या क्या करने वाला है। चलिए, अगर इसमें से वो फिफ्टी ना सही फोर्टी परसेंट भी अगर काम कर जाते हैं तो बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी। यकीनन पाकिस्तान के पॉलिटिशियंस भी जब आते हैं इलेक्शन से पहले तो वो इसी तरह की बातें करते हैं, लेकिन बहरहाल उसके बाद डिलीवर कुछ भी नहीं करते, बल्कि भूल ही जाते हैं कि उन्होंने क्या वादे किए थे। लेकिन भारत में हमने ऐसा नहीं देखा है। भारत में जो जितनी बातें अब इस वक्त पी एम मोदी ने बताई है उसमें से काफी सारे प्रोजेक्ट्स जो हैं वो हमने ना सिर्फ ये कि उनको कंप्लीट करते देखा है, और कई ऐसे हैं जिनको उन्होंने इस वक्त जो है लॉन्च किया है और यकीनन वो भी कंप्लीट करने के ऊपर आ ही जाएंगे। लेकिन बात सारी ये है कि अगर फिफ्टी परसेंट काम भी हो जाता है तो बड़ी अच्छी बात है। लेकिन मेरे ख्याल है पी एम मोदी यहाँ पे एक दो बातें कहना भूल गए शायद, और उसमें से एक ये कि आइंदा पांच साल में आप पाकिस्तान और हिंदुस्तान के टर्म्स को बेहतर होता देखेंगे।
भारत की जो इकोनॉमी है वो तीसरी बड़ी इकोनॉमी हो सकती है, जस्ट because कि इंडिया के अंदर स्टार्टअप इकोसिस्टम बड़ा तगड़ा है, जबकि पाकिस्तान के अंदर एक तो आज अमरीकी जो असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं वॉशिंगटन, उन्होंने कांग्रेस में वॉशिंगटन में ये कहा है कि पाकिस्तान के अंदर जो इलेक्शंस हुए हैं उसमें रेगुलरिटीज़ हैं। लेकिन उससे बड़ी परेशानी जो मुझे एज ए पाकिस्तानी है वो ये है कि जो ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट आई है दो हज़ार तेईस चौबीस, जो कि United Nations Development Programme U N D P जारी करती है, वो वो पाकिस्तान के जो लो ह्यूमन डेवलपमेंट कैटेगरी में डालती है। खाना पीना, ज़िंदगी, जेंडर इक्वालिटी, इस जैसे जो चैलेंजेस हैं, मल्टी डायमेंशनल पावर्टी, ये हमारे ख़राब होते जा रहे हैं और पावर्टी ज़्यादा आती जा रही है। और इंडिया के अंदर एक तरफ वो कह रहे हैं कि हम तीसरी बड़ी इकॉनमी बनने जा रहे हैं because कि हम अपने नौजवानों को वो रास्ता दे रहे हैं। और मज़े की बात है कि ये देखें, ये डिफरेंस है, the difference is coming. अभी मोदी साहब बात कर रहे थे अपनी इलेक्शन कैंपेन के अंदर कि इंडिया का जो नौजवान है वो जॉब क्रिएट कर रहा है, जॉब ले जॉब की तलाश में नहीं है। गो के ये एक ट्रेंड चला रहे हैं, but there are millions which want jobs in India. Obviously अगर एक जॉब देने वाला है तो पचास जॉब लेने वाले हैं। सो ये वो माइंडसेट चेंज कर रहे हैं। हमने अपना माइंडसेट चेंज नहीं किया। हम जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में एक सौ इकसठ से चौंसठ पे चले गए दुनिया के एक सौ बानवे मुल्कों में, और जो पीछे तीस मुल्क रह गए हैं या वो अफ्रीका के होंगे या कोई लैटिन अमेरिका के होंगे, इस तरह की उनकी कंडीशन होगी। सो पीछे तो कोई हमसे मुल्क ना रह गया, या अफगानिस्तान पीछे है या कुछ अरब ममालिक के पीछे हैं। अब ये जो ह्यूमन डेवलपमेंट क्राइसिस है जिसमें लिटरेसी के मसले हैं, एजुकेशन है, हेल्थ है, पावर्टी है, ह्यूमन वेलफेयर है, अगर ये अगर आम अवाम जिसे आप नॉन ट्रेडिशनल सिक्योरिटी कहते हैं, अगर आपका वो इंडिकेटर ही ख़राब है तो then हमने क्या तरक्की करनी है।
रिसेंटली हम देख रहे थे कि इंडिया के अंदर जो मल्टी डायमेंशनल पावर्टी है उसमें से दो सौ पचास मिलियन इंडियंस को निकाला गया है। That is a very big number. दो अभी एक तो मैं मानता हूँ इंडिया के अंदर इस वक्त इलेक्शन है तो पॉलिटिशियन ज़रा बढ़ा चढ़ा के बातें करते हैं, but the question is not this कि वो बढ़ा चढ़ा के बातें करते हैं। If they have brought the country to fifth largest economy, it means they can look at और they can at least have dreams for being fourth और third largest economy. So ये जो स्टार्टअप इकोसिस्टम क्रिएट करना, अभी जैसे वो कहते हैं ना कि एक lakh one point two five lakh startup जो हैं वो आए जिसने, और एक सौ दस यूनिकॉर्न्स हैं। आपको पता है एक unicorn is a billion dollar investment. So ये आ, आ, अब वो जिसे कहते हैं ना कि जो इंडिया का जो सोशल फैब्रिक है वो ऑब्वियसली हमारे इस पूरे रीजन के अंदर जैसे जैसे आप गाँव से निकल के शहर में आते हैं लाइफ बड़ी चेंज होती है। इंडिया के अंदर भी ये लाइफ जो है वो बड़ी तेज़ी से चेंज हो रही है because वहाँ पे स्टार्टअप्स की बात है।
भारत से दो हज़ार डॉक्टर जो है वो यू के जाएंगे। वहां का जो नेशनल हेल्थ सिस्टम है उनका एन एच एस, वो बिल्कुल तबाही के दहाने पर है। नाइनटीन फोर्टी सेवन के अंदर एक एक्ट के जरिए ये काम में लाया गया था वहां पर, और आज बिल्कुल काम नहीं कर रहा। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि डॉक्टरों की तनख्वाहें ठीक नहीं है और वहां पे लोकल डॉक्टर बन ही नहीं रहे, लोग जा ही नहीं रहे, डॉक्टर नहीं बन। दूसरा सिस्टम इस तरीके से कोलैप्स कर रहा है कि हर आठ में से एक आदमी जो है वो इंतजार कर रहा है डॉक्टर को मिलने के लिए, और वहां पे एक एक महीने का इंतजार करना होता है, मरीजों को करना पड़ता है डॉक्टरों के लिए। दूसरा जो इस वक्त दो लाख से ज्यादा लोग जिनको जिंदगी बचाने के लिए सख्त सर्जरी या ऐसी चीजों को का इलाज उनको चाहिए, लेकिन उनको डॉक्टर मुयस्सर नहीं है। एक हजार दो हजार भारतीय डॉक्टर जाके तो रेस्क्यू करेंगे उनको। अब यहाँ ये बताना चाहूंगा, एक लाख से ज्यादा वर्कर इस वक्त इसराइल में जा रहे हैं, और देखा जाए तो फिर आप खुद ही अंदाजा लगा लें कि एक तो वहां पढ़े लिखे लोग हैं वहां पे, और दूसरा बाहर जाएंगे तो वो टेक्नोक्रेट बनेंगे, वो डायस्पोरा नहीं बनेंगे, वो मजबूरी बन जाएंगे उन कौमों की जहां जाके वो काम करेंगे।
है पाकिस्तान और अफगानिस्तान।
इंडियन फैक्टर कितना है? पहले हम कहते थे, पहले खासा हम ये कहते थे कि इंडिया के पता नहीं कितने वहाँ कौंसल खाने हैं। क्या आप समझते हैं कि अभी भी जो काबुल हुकूमत इंडिया का फेस है अभी भी बिलवास्ता तौर पर? वो तो खैर मुझे इल्म है कि दिल्ली काबुल रास्ते जहाज़ आते जाते हैं बगैर किसी प्रोटोकॉल के, बगैर उसके। इंडिया जो है किस हद तक इसमें मुलव्विस हो सकता है? क्योंकि उसके लिए बहुत आसान है पाकिस्तान को डिस्टर्ब करना, थोड़ा सा माली और और अस्करी वसाइल देकर। इसके सबूत मिलते हैं कुछ?
जी देखिए, नेटो फोर्सेस की प्रेजेंस के दौरान तो दो डेकेड्स, जो दो दहाइयां थी, उसमें भारत का बहुत ज्यादा अमल दखल रहा उनकी इंटेलिजेंस इंस्टीट्यूशंस के साथ, उनकी ट्रेनिंग में वो शामिल रहे और इसके अलावा बॉर्डर एरियाज में जो उनकी इंटेलिजेंस ऑफिशियल्स की प्रेजेंस थी, कॉन्सुलेट्स तो उनके चार ही हैं जिस तरह के हमारे कॉन्सुलेट हैं, लेकिन उनके जो दो कॉन्सुलेट हमारे बॉर्डर एरियाज में हैं, जलालाबाद हो या कंधार हो, उनकी कोई अपेरेंटली जस्टिफिकेशन उस तरह नहीं नजर आती, क्योंकि वहां पे कोई इंडिया से मुतल्लिका आबादी की मौजूदगी या एक्सपेट्रिएट्स की मौजूदगी नहीं है। तो इस तरह उन्होंने अपना फुटप्रिंट तो बहुत बढ़ाया है इंडियंस ने। तालिबान के आने के बाद से गो के उनकी एम्बेसीज की फॉर्मल प्रेजेंस कम हो गई थी, शुरू में तो रही नहीं, फिर अब है एम्बेसी लेकिन लोअर लेवल्स पे हैं। लेकिन अभी आपको आपने देखा होगा कि कुछ अर्सा पहले, दो तीन हफ्ते पहले, इंडिया ने अपना एक डेलीगेशन भेजा था और अब इंडिया के साथ उनके ताल्लुकात जो हैं उसमें वो तिजारत और इकोनॉमिक रवाबित को भी बढ़ाने के लिए एक दूसरे के साथ राब्ते कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल में कि इंडिया का फैक्टर मौजूद है, रेलिवेंट है, और चूंकि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के आपस के रिलेशंस में बहुत ज्यादा रखना पड़ चुका है, बहुत ज्यादा खिलाफ पड़ चुका है, तो उस इस सूरत में इंडिया का फैक्टर और ज्यादा इस्तेमाल किया जाएगा।
दोस्तों आशा करता हूँ आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। आपने वीडियो के अंदर देखा होगा कि ARZOO KAZMI है वो पीएम मोदी का जो प्लान है पाँच साल का उसके बारे में डिस्कस कर रही हैं और ये एक विजनरी लीडर ही होता है जो आने वाले फ्यूचर के जो टाइम है उसमें वो क्या क्या करने वाला है इसके बारे में वो बताते हैं। और वो ये आप देखिए कि जो चुनाव प्रचार चल रहा है और सब कुछ चल रहा है, इसके बीच में वो नए नए रोज इनिशिएटिव जो है वो लॉन्च कर रहे हैं, नए नए स्कीम्स लॉन्च कर रहे हैं, अलग अलग प्रोजेक्ट का लॉन्च करें, कभी सेल, सेला टनल लॉन्च हो रहा है तो कभी कश्मीर के अंदर अलग प्रोजेक्ट लॉन्च हो रहा है। तो ये चीज़ें दिखाती हैं कि जो कंटिन्यूटी होती है अगर पॉलिटी पॉलिसी में तो वो देश के लिए कितनी अच्छी होती है। अगर पीएम मोदी चुन के फिर से आते हैं तो जो डेवलपमेंट है, काम उन्होंने शुरू किया है वो उसको कंटिन्यू कर पाएंगे, कोई जो पॉलिसी डिसरप्शन होता है वो नहीं आएगा और इसका इंपैक्ट जो है वो भारत के लिए बहुत अच्छा होगा, क्योंकि अगर और कोई गवर्नमेंट आएगी वो अपनी पॉलिसी लाएगी, जो पॉलिसी चल रही है उसको छेड़छाड़ करेगी, फिर सब कुछ जो है वो डिसरप्ट डिसरप्ट हो जाएगा और जो एक पॉलिसी पैरालिसिस एक टर्म यूज किया जाता है वो शुरू हो जाएगा भारत के अंदर। दोस्तों आप ये भी देखे होंगे कि जो स्टार्टअप है और ये जो यूनिकॉर्न है ये भी भारत में बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं और इसका जो इफेक्ट है इकोनॉमी के ऊपर और जो सोसाइटी के ऊपर, उसके बारे में हम बात कर चुके चुके हैं कि ये कैसे जॉब क्रिएशन करेगी, ये किस तरीके से जो हमारी इकोनॉमी है उसमें डेवलपमेंट में हेल्प करेगी। लेकिन एक और चीज़ देखे देखे होंगे दोस्तों कि जो पाकिस्तानी है उनका जो बीमारी है भारत को लेके, जो ऑब्सेशन है भारत को लेके कि भारत इंड तालिबान के अंदर इन्वॉल्व है, भारत पाकिस्तान के अंदर आ गया है, हर जगह से पाकिस्तान को ठोक रहा है, जबकि इन्हीं का कहना है कि जो जब तालिबान सत्ता पे आई थी तो वहाँ पे भारत का जो काउंसलेट थे, एम्बेसी थे, वो सब खाली हो गए थे और जो भारत भारत का ब्लू फुटप्रिंट था वहाँ पे वो खत्म हो गया था। लेकिन उस चीज़ को ये अब मानते नहीं और ये अब कहना शुरू कर दिया कि भारत इन्वॉल्व है इनके अंदर जो भी टेररिज्म हो रहा है, तो ये रोते रहे और इनका कुछ हो नहीं सकता क्योंकि ये खुद ही सांप पाले हैं तो वो सांप तो काटेगा ही। हिलरी क्लिंटन ने की एक कहावत है, बहुत फेमस कोट है, जिसमें उन्होंने कहा था कि अगर आप बैकयार्ड बैकयार्ड में अपने सांप पालेंगे तो आप ये नहीं सोच सकते कि वो सांप हमेशा आपको पड़ोसी को ही काटेगा, वो पलट के आपको भी काट सकता है। सेम चीज़ वो होना शुरू हो गया है पाकिस्तान के अंदर, चाहे वो पाकिस्तान की अपनी इंडिजिनस जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है वो हुए, चाहे आपका जो अफगानिस्तान की टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन वो है, सब मिलकर अब पाकिस्तान को ठोकना शुरू कर दिया है और ये उनके कर्मों का नतीजा है। दोस्तों आप इसके बारे में क्या सोचते हैं आप जरूर बताइएगा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए।